Hello students, I welcome you all to the online class of CATJEE. Today we are studying surf, sorry, electrochemistry and it is lecture number 14th. बच्चों, लास्ट क्लास में हमने तुम्हें एक असाइनमेंट दिया था कि अगर AgCl जो कि एक इनसॉल्युबल सॉल्ट है उसके साथ तुमने सिल्वर का इलेक्ट्रोड ले लिया तो उस इलेक्ट्रोड का रिडक्शन पोटेंशियल जो निकालने का तरीका हमारे पास है उसको एक बार हम पहले सिंबल फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दें तो AgCl solid से बनता है Ag solid. AgCl के अंदर Ag के ऊपर प्लस वन चार्ज है और यहाँ पर Ag के ऊपर जीरो चार्ज है, यानी ऑक्सीडेशन नंबर जीरो है, तो Ag का रिडक्शन हो गया है, इसीलिए ये रिडक्शन पोटेंशियल को रिप्रेजेंट कर रहा है और यहाँ पर Cl minus ions को दिखाते हैं। ये कन्वेंशन है, ठीक है। इसका जो वैल्यू है इसको निकालने का तरीका है कि E naught Ag plus aqueous से बन गया Ag और this is Ag solid plus 0.06 by N factor log Ksp। Ksp किसका Ksp? तो AgCl का Ksp। ये फॉर्मूला हमने लास्ट क्लास में देखा था और इस पर अब बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व किए थे। आपसे हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि आपने इस क्वेश्चन का, इस सॉरी, इस फॉर्मूले का प्रूफ ढूंढ लिया होगा, कैसे प्रूफ किया जाए इस फॉर्मूले को, ठीक है। लेकिन फिर भी एक बार हम अपनी तरफ से भी कोशिश करेंगे और देखते हैं कि आपने और हमने जो प्रूफ किया है इस दोनों में क्या अंतर है, क्या हम लोग सेम तरीके से इस कंक्लूजन पर पहुंचते हैं या हो सकता है आपने एक नया तरीका भी खोज लिया होगा जो हम नहीं बता पाएंगे। यहाँ पर हम कोई दूसरा तरीका बता रहे होंगे, आप कोई दूसरा तरीका। तो इस तरीके से एक्चुअली लर्निंग एनहांस होता है जब आप अपने माइंड को यूज करते हैं, ब्रेन को यूज करते हैं किसी कॉन्सेप्ट तक पहुंचने के लिए, तो नेचुरली आपका जो ब्रेन है उसका एनालिसिस कैपेसिटी, उसका थिंकिंग कैपेसिटी, ये सब बढ़ता है। तो चलो इसको प्रूफ किया जाए। इसमें देखो ये जो डेटा है, ये डेटा कहाँ से मिलता है? ये एजी का स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड रिडक्शन पोटेंशियल है, ये मिल जाता है आपको इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से। इक्विलिब्रियम चैप्टर में हमें केएसपी पता होता है, AgCl का केएसपी, एन फैक्टर रिएक्शन देख के पता चल जाता है। तो यानी कि अगर आपके पास इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है, आपके पास इक्विलिब्रियम चैप्टर का डेटा कुछ है, एन फैक्टर तो आप रिएक्शन देख के निकाल लेंगे, तो आप इस इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल भी कैलकुलेट कर पाओगे बहुत आसानी से। अब देखते हैं कि ये फॉर्मूला आया कहां से। चलो इसको मिटा देते हैं ताकि हम एक डायग्राम बना सकें और डायग्राम के बेस्ड बेसिस पर हम लोग इस फॉर्मूले को डिराइव करने की कोशिश करेंगे। चलो तो हम लोग क्या करते हैं, हमें पता है कि बैटरी का पोटेंशियल निकालना बहुत आसान है। दो टर्मिनल है, दो इलेक्ट्रोड है, इस दोनों के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो निकालना बहुत आसान है। कैसे निकालोगे? तो वायर कनेक्ट कर दो, करंट चलेगा, V is equal to I current into इस वायर का जितना रेजिस्टेंस होगा। तो दो टर्मिनल के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस निकालना आसान है, किसी एक टर्मिनल का पोटेंशियल कैलकुलेट करना मुश्किल है। तो हम लोग वही तरीका अपनाते हैं, कुछ दिमाग लगाते हैं दो टर्मिनल या दो इलेक्ट्रोड बना करके। तो एक काम करते हैं, हम लोग एक इलेक्ट्रोड बना देते हैं एजी के सिल्वर के सॉल्युबल सॉल्ट का, और एक और इलेक्ट्रोड बना देते हैं सिल्वर के इनसॉल्युबल सॉल्ट का, और इस दोनों इलेक्ट्रोड को हम लोग वायर से कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर लगा देते हैं हम लोग वोल्टमीटर या फिर एमीटर लगा सकते हो, और फिर पोटेंशियल डिफरेंस मेजर कर लेंगे। ऑफ कोर्स यहाँ पर सॉल्ट ब्रिज हमें लगाना पड़ेगा जब भी आप बैटरी बनाओगे दो इलेक्ट्रोड को लेकर के। हम यहाँ पर सिंप्लिसिटी रखने के लिए सॉल्ट ब्रिज नहीं दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर आपके पास ये एजी का रॉड है, ये भी एजी का रॉड है, ये आपका कैथोडिक कंपार्टमेंट है और ये आपका एनोडिक कंपार्टमेंट है, ठीक है। यहाँ पर आपने जो सोल्यूशन लिया है ये Ag plus aqueous, Ag plus aqueous यानी कि सॉल्युबल सॉल्ट ले लिया है। जब सॉल्युबल सॉल्ट ले लिया है तो हमें बताने की जरूरत नहीं है कि यहाँ पर कुछ सॉल्ट का सॉलिड अमाउंट भी बचा हुआ होगा, इसकी जरूरत तो है नहीं। तो Ag plus aqueous directly लिख दिया है यहाँ पे, यानी फॉर एग्जांपल आपने सॉल्ट लिया होगा AgNO3 aqueous, कोई दिक्कत? तो AgNO3 एक सॉल्युबल सॉल्ट है, वो आपने लिया होगा, तो वहां से ये पूरा का पूरा जो सॉल्ट है ये सॉलिड स्टेट में बिल्कुल भी नहीं बचा होगा, ये पूरा का पूरा डिसॉल्व हो गया होगा, Ag plus aqueous और NO3 aqueous minus में टूट गया होगा। यहां पर आपने ऐसा नहीं किया, यहां पर आपने क्या किया, जो सोल्यूशन लिया वो AgCl जो कि एक इनसॉल्युबल सॉल्ट है उसका सोल्यूशन ले लिया, aqueous solution, AgCl, sorry solid नहीं लिखना चाहिए था, AgCl aqueous, AgCl aqueous जब आप लेंगे तो वहां से Ag plus इतना आसानी से नहीं मिलेगा, एक इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश हो जाएगा। कौन सा इक्विलिब्रियम? AgCl solid से बन रहा होगा Ag plus aqueous plus Cl minus aqueous, ये इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश हो जाएगा क्योंकि AgCl insoluble salt है। कोई दिक्कत? अब देखो ये जो सॉलिड है AgCl, इसका ज्यादातर अमाउंट इस कंटेनर में पड़ा होगा, कुछ ही अमाउंट ऐसा होगा जो अमाउंट डिसोसिएट किया होगा Ag plus और Cl minus में। कोई दिक्कत? चलो इस दोनों का रिडक्शन पोटेंशियल को एक बार रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसका रिडक्शन पोटेंशियल क्या है? इसका रिडक्शन पोटेंशियल है representation E naught Ag plus, क्योंकि ये सॉल्युबल सॉल्ट है, तो Ag plus aqueous से बन गया Ag solid, कोई दिक्कत? और इसके रिडक्शन पोटेंशियल का रिप्रेजेंटेशन है E naught AgCl solid, AgCl solid से बन गया Ag solid, और इसके बगल में है Cl minus aqueous, ठीक है। चलो तो अब देखोगे कि तुम्हारा जो फॉर्मूला है उस फॉर्मूला में एक पार्ट, एक तो यही चीज था जो तुम्हें निकालना था, this is equal to this, ऐसा लिखा हुआ था क्या, ये is equal to ये plus zero point zero six by N F log K S P, क्या यही था फॉर्मूला? तब बेसिकली तुम्हें ये और ये जो फॉर्मूला में था इस तरीके से फॉर्मूला था कि E naught C L minus A G C L solid A G solid is equal to E naught A G plus aqueous से बन गया A G solid plus zero point zero six by N F log K S P. इस तरीके से फॉर्मूला था। इस फॉर्मूला को थोड़ा सा मॉडिफाई करो तो this minus this is equal to इतना बोल सकते हो तुम, यानी कि तुम बोल सकते हो E naught C L minus A G C L solid A G solid minus E naught A G plus aqueous से बन गया A G solid is equal to zero point zero six, zero point zero six by N F log K S P. यही तो है फॉर्मूला। यानी कि ये माइनस ये अगर वैल्यू तुम ये प्रूफ कर दो तो तुम्हारा फॉर्मूला प्रूफ हो जाएगा। कोई दिक्कत? देखो this quantity minus this quantity proof कर सकते हैं क्या? इस ये क्वांटिटी माइनस ये क्वांटिटी कुछ स्पेशल सिग्निफिकेंस है क्या इसका, बताओ तो। ये देखो, ये है तुम्हारा ई नॉट कैथोड का आरपी, कोई दिक्कत? और ये है ई not anode का आरपी, देखो ई not anode का आरपी है, कोई दिक्कत? तो ये जो फॉर्मूला तुम्हें यहाँ पे दिखाई दे रहा है बच्चों, ये तुम्हें दिख रहा होगा E naught cathode minus E naught anode का आरपी, कोई दिक्कत? E naught cathode minus E naught anode, किस सेल का कैथोड एनोड? ये जो सेल हमने लिया है इस सेल का E naught cathode minus E naught anode का आरपी है। इतना नोट डाउन करो जल्दी से।
चलो जब इतना तुम नोट डाउन कर लियो, देखो इतना नोट डाउन करने के बाद हम जो जो लिख रहे हैं वैसे ही उसी सीक्वेंस में तुम लोग भी लिखते चले जाओगे। तो चलो सबसे पहले तो हम ये वैल्यू मिटा दें, ये वैल्यू मिटा देते हैं। चलो अब हम क्या करते हैं कि जो हमारे पास यहां पर इक्वेशन लिखा हुआ है इसको इक्वेशन को वन मान लेते हैं। तो इस इक्वेशन वन का जो लेफ्ट साइड है वो है E naught cathode minus E naught anode, और राइट साइड में ये zero point zero six by N F log K S P है। E naught cathode minus E naught anode इस सेल का ई नॉट सेल हो जाएगा। तो फाइनली तुम्हें करना क्या है, करना यह है कि ये जो ई नॉट सेल है, देखो ये क्या है, ये इस सेल का ई नॉट सेल है। तुम्हें प्रूफ कर देना है कि E naught cell is equal to zero point zero six by N F log K S P. ये प्रूफ कर दिया, तुम्हारा ओरिजिनल फॉर्मूला प्रूफ हो गया। यानी इक्वेशन वन तुम्हें प्रूफ करना है, इस सेल का E naught cell is equal to zero point zero six by N F log K S P. चलो इस सेल का ई नॉट सेल किस इक्वेशन में आएगा, तो इस सेल का अगर हमें ई नॉट सेल निकालना है तो हमें लिखना पड़ेगा E cell is equal to, next equation लगाते हैं, इस सेल का ई नॉट सेल, कोई दिक्कत? ई नॉट सेल क्या है, ये वाला क्वांटिटी इस सेल का ई नॉट सेल है, लिख ही देते हैं यहां पर देखो, E naught cell is equal to, E naught cell is equal to this. तुम्हें बस प्रूफ करना है E naught cell is equal to this, कोई दिक्कत? तो E naught cell minus zero point zero six by N F log Q. अब तुम्हें क्या करना पड़ेगा, इस सेल का क्यू निकालना पड़ेगा। कोई परेशानी बच्चों? चलो इस सेल का क्यू निकालते हैं। तब हमें कुछ रिएक्शंस लिखने होंगे। देखो बच्चों, तो एक बार हम रिएक्शंस लिखते हैं और फिर प्रूफ कर लेंगे हम लोग बहुत आसानी से। तो एनोड और कैथोड का जल्दी से रिएक्शन लिखो। तो मैं प्रूफ क्या करना है ध्यान रखे, हमेशा जो बात प्रूफ करना है माइंड में वो हमेशा ध्यान रखना चाहिए। प्रूफ करना है E naught cell is equal to zero point zero six by N F log K S P, ये ठीक है ना, वहां से तुमको, चलो आगे बढ़ते हैं। हम रिएक्शन लिखते हैं एनोड का। एनोड पे क्या रिएक्शन हो रहा है, क्यू निकालने के लिए एनोड का रिएक्शन लिखते हैं। तो एनोड का रिएक्शन है एजी सॉलिड जो है, देखो एनोड पर तो सॉल्युबल सॉल्ट है तो बहुत सिंपल रिएक्शन है, एजी सॉलिड कन्वर्ट हो रहा है एजी प्लस एक्वस और प्लस वन इलेक्ट्रॉन। कैथोड का क्या रिएक्शन है, तो कैथोड का रिएक्शन हम तुम्हें कई बार लिखने बताएं, अगर इनसॉल्युबल सॉल्ट हो तो कैथोड का रिएक्शन क्या होता है हम बताएं। रिएक्शन लिखना बहुत आसान है, पहले ले लो तुम सॉल्ट, AgCl solid. फिर क्या करो, रिडक्शन कराना है, एक इलेक्ट्रॉन दे दो तो जो Ag plus इसके अंदर है वो Ag solid बन जाएगा और जो Cl minus है वो साइड से निकल लेगा। याद आ रहा है? ऐसे ही बताएँ तुम्हें, कैथोड का रिएक्शन तो लिखना बहुत ही आसान है, कोई परेशानी बच्चों? चलो आगे बढ़ते हैं। इस दोनों रिएक्शन को जोड़ोगे तो तुम्हें नेट रिएक्शन मिलेगा, ठीक है। चलो इस दोनों रिएक्शन को जोड़ोगे, देखो ये Ag solid, ये Ag solid cancel हो गया, क्योंकि सॉलिड है, ऐसे भी उसका कॉन्सेंट्रेशन नेट रिएक्शन में अपीयर नहीं करना है, क्यू के एक्सप्रेशन में अपीयर नहीं करना है, नेट रिएक्शन में अपीयर कर सकता है, सॉरी क्यू के एक्सप्रेशन में अपीयर नहीं होना है। चलो देखते हैं नेट रिएक्शन क्या हुआ है। नेट रिएक्शन हुआ है AgCl solid, one electron one electron cut गया, यानी कि NF1 है तुम्हारा। AgCl solid से बन रहा है Ag plus aqueous plus Cl minus aqueous. कोई दिक्कत? तो इस रिएक्शन का जो Q है, Q is equal to Ag plus into Cl minus. एक बात बताओ, क्या हम इस रिएक्शन का जो Ksp है वही Q के बराबर है क्या? एक बार सोच के देखो, is Ksp equal to Q? अंतर है बच्चों, देखो यहां पर जो Ag plus का कॉन्सेंट्रेशन है कहां का है? एनोड का कॉन्सेंट्रेशन है, और यहां पर जो Cl minus concentration है कहां का है? कैथोड का कॉन्सेंट्रेशन है। लेकिन अगर तुम Ksp लिखना चाहो इसके लिए, अगर तुम्हें यहां पर इसके लिए Ksp लिखना चाहो तो लिखना पड़ेगा Ag plus into Cl minus, कहां का? दोनों कैथोड का होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश्ड है कैथोड पर है। इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश होने के बाद Ag plus और Cl minus का कॉन्सेंट्रेशन का प्रोडक्ट Ksp कहलाता है। ये तुमने पढ़ा होगा पहले ही। इक्विलिब्रियम अगर एस्टैब्लिश नहीं है, कहीं से भी Ag plus का कॉन्सेंट्रेशन ले आओ किसी डब्बे से, किसी दूसरे डब्बे से Cl minus का कॉन्सेंट्रेशन ले आओ, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो वो Ksp नहीं कहलाएगा। समझ गए बात को? वो Q कहलाएगा। Ksp तब कहलाएगा जब Ag plus और Cl minus का वो कॉन्सेंट्रेशन लोगे जो इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश्ड हैं या जो इक्विलिब्रियम में एग्जिस्ट कर रहे हैं AgCl solid के साथ। तो इसीलिए अगर यहां पर दोनों जगह कैथोड का कॉन्सेंट्रेशन आ जाता मान लो, तो Ag plus और Cl minus का जो कैथोड का कॉन्सेंट्रेशन है उसका प्रोडक्ट Ksp कहलाएगा, क्योंकि इस डब्बे में इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट कर रहा है, ये वाला इक्विलिब्रियम।
कोई दिक्कत? चलो अब बात करते हैं यहां पर E cell is equal to E naught cell minus zero point zero six by N F log Q लिख दें, लिख देंगे क्यू, यहां पर लिख देंगे Ag plus at anode into Cl minus at cathode. कोई दिक्कत? चलो अब एक बात बताओ कि इस दोनों सेल का पोटेंशियल कब बराबर हो जाएगा? सोच के देखो, इस दोनों सेल का पोटेंशियल कब बराबर हो जाएगा? इस दोनों सेल के पोटेंशियल का बराबर होने का मतलब ई सेल जीरो हो जाएगा। कब जीरो हो जाएगा ई सेल? जब ये दोनों सेल तुम्हें एग्जैक्टली एक जैसा दिखेगा। एग्जैक्टली एक जैसा दिखने का मतलब जब ये जो सिल्वर रॉड लियो इसके कांटेक्ट में एजी प्लस का जो कॉन्सेंट्रेशन है, एग्जैक्टली इस रॉड के कांटेक्ट में जो एजी प्लस का कॉन्सेंट्रेशन है, जब दोनों बराबर हो जाए, यहां पर एजी प्लस का जितना कॉन्सेंट्रेशन है, यहां पर भी एजी प्लस का कॉन्सेंट्रेशन अगर उतना ही हो जाए, तो ये दोनों इलेक्ट्रोड आइडेंटिकल हो जाएगा और उसका ई सेल जीरो हो जाएगा। कोई दिक्कत? क्योंकि इलेक्ट्रोड होता क्या है बेसिकली? इलेक्ट्रोड का मतलब ही है एक मेटल रॉड के कांटेक्ट में उसका आयन। जब मेटल रॉड भी वही है, आयन भी वही है, उसका कॉन्सेंट्रेशन भी वही है, तो फिर दोनों इलेक्ट्रोड तो आइडेंटिकल हो गया। एक बात बताओ, क्या तुम ऐसा बोल सकते हो कि हमेशा दोनों इलेक्ट्रोड आइडेंटिकल ही रहेगा? नहीं, हमेशा नहीं रहेगा। हमेशा इसलिए नहीं रहेगा क्योंकि यहां पर जो तुम सॉल्ट लिए हो एजी प्लस, उसमें बहुत ज्यादा मिलेगा क्योंकि ये पूरा का पूरा घुल जाएगा, और यहां जो सॉल्ट लिए हो एजीसीएल, उसमें एजी प्लस बहुत ही कम रहेगा, लगभग टेंडिंग टू जीरो। एजीसीएल तो बहुत ही कम घुलता है यार, इसीलिए इसका नाम है इनसॉल्युबल सॉल्ट। तो इन जनरल यहां पर और यहां पर एजी प्लस बराबर नहीं होते हैं। लेकिन अगर एक कंडीशन हम ले आए किसी भी तरीके से, यहां पर जितना एजी प्लस उतना ही एजी प्लस यहां पर, यहां पर भी सेम रॉड, यहां पर भी same rod, same ion, same concentration, same electrode, same potential, और पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा जीरो। चलो अब देखो काम बहुत आसान हो गया, इसके आगे, इसके आगे तो बहुत ही आसान काम हो गया। चलो इतना लिख लियो तो आगे मिटाएं हम, इसको मिटा करके आगे बढ़ते हैं।
चलो अब यहां लिखते हैं हम, देखो when Ag plus anode is equal to Ag plus concentration at cathode, then E cell is equal to 0. Ag plus anode और कैथोड पे बराबर हो जाएगा तो E cell 0 हो जाएगा, और E cell 0 हो गया तो हो गया तुम्हारा E naught cell, E naught cell is equal to E naught cell, cell को अच्छे से लिख दें, cell is equal to E naught cell is equal to, देखो इस पूरे टर्म को इधर ले आते हैं तो दोनों पॉजिटिव बन जाएगा, E naught cell is equal to 0.06 by N F log, एक काम करो एजी प्लस एनोड को लिख दो एजी प्लस कैथोड, क्योंकि दोनों बराबर हैं, तो Ag plus cathode into Cl minus cathode, और this is equal to 0.06 by N F log Ag plus cathode into Cl minus cathode. Cathode पर जो Ag plus और Cl minus का कॉन्सेंट्रेशन है वो Ksp के बराबर है। क्यों? क्योंकि कैथोड पर AgCl, Ag plus और Cl minus आपस में इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट करते हैं, और ये आ गया Ksp के बराबर। Hence equation 1 is proved. Equation 1 ही तो हमें प्रूफ करना था, देखो प्रूफ हो गया, इक्वेशन 1 आ गया, देखो कोई दिक्कत। और इक्वेशन 1 ही तो था जो हम प्रूफ करना चाहते थे। क्या प्रूफ करना चाहते थे? कि इस इलेक्ट्रोड का standard potential is equal to ये वाले इलेक्ट्रोड का standard potential plus 0.06 by N F log K S P. ठीक है बच्चों, चलो तो ये हमने आपको प्रूफ करके बता दिया। इस पर हम लोग ऑलरेडी कई सारे क्वेश्चंस सॉल्व कर चुके हैं, इसलिए अब फर्दर इस पर क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे। आप इसको नोट डाउन कर लो, हम मिटा रहे हैं। चलो बच्चों, अब हम आज तो मन कर रहा है प्रूफ ही करते रहे नए नए फॉर्मूलाज। अब हम थोड़ा सा थर्मोडायनेमिक्स of cell. Thermodynamic parameter के बारे में बात करते हैं बच्चों। देखो थर्मोडायनेमिक पैरामीटर में तीन चीजें होती हैं बेसिकली। क्या क्या तीन चीजें? थर्मोडायनेमिक्स अगर किसी भी चैप्टर में बोला जाए कि बताओ सरफेस केमिस्ट्री में जो थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड बातें होने वाली हैं उसके बारे में कुछ टिप्पणी करो, कुछ बताओ, तो तुम सिंपल बताओगे कि हमें सरफेस केमिस्ट्री में जो भी प्रोसेस चल रहा है उस प्रोसेस के बारे में जानने के लिए डेल्टा जी पता करना होता है, जिसका वैल्यू होता है delta H minus T delta S. कोई दिक्कत? तो थर्मोडायनेमिक्स का मतलब डेल्टा जी पता करना, यानी कि रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है या नहीं है, ये पता करना हमेशा। और देखो डेल्टा जी तो हमने ऑलरेडी निकाल लिया इस चैप्टर में पहले ही, क्योंकि हमें पता है कि delta G equal to minus N F E cell. कोई दिक्कत? ये हमें पता है, ये हमने पहले ही निकाल लिया है। लेकिन ठीक है, अब हमें थर्मोडायनेमिक्स के बारे में ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है, इसलिए कई सारे बुक्स में इसके बारे में बात किया हुआ ही नहीं है, क्योंकि इन पैरामीटर्स का डेल्टा एच डेल्टा एस का जरूरत ही नहीं पड़ता है यहां पर डेल्टा जी निकालने के लिए। यहां पर डेल्टा जी का तो दूसरा तरीका है, लेकिन फिर भी हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे, खास करके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। प्रैक्टिकल लाइफ में इस इक्वेशन का यूज नहीं है। प्रैक्टिकल लाइफ में डेल्टा जी निकालने के लिए ये इक्वेशन यूज करते हैं, क्योंकि पोटेंशियल पर हम लोग बहुत रिसर्च कर चुके हैं, वो निकालना हमारे लिए आसान है किसी बैटरी का पोटेंशियल। चलो देखते हैं। तो हमें क्या है कि डेल्टा जी तो हमें इस तरीके से पता है, डेल्टा एस अगर हम निकालें तो डेल्टा एच के बारे में भी जानना स्टार्ट कर देंगे। कोई दिक्कत? तो हमें बस डेल्टा एच के बारे में जानना है, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, डेल्टा एच का फॉर्मूला डिराइव कर लेते हैं और फिर वहां से डेल्टा एच बहुत आसानी से निकाल लिया करेंगे हम लोग। ठीक है, चलो डेल्टा एस के बारे में बात किया जाए तो इसको हम मिटा दे रहे हैं बच्चों। ये तो बता रहे थे कि थर्मोडायनेमिक्स पढ़ने की जरूरत क्यों है। Calculation of, calculation of delta S cell, change in entropy of cell, cell के एंट्रोपी में जो चेंज आ रहा है उसके बारे में पता करना है हमें। चलो इसके लिए हमें करना ये पड़ता है, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का यूज करना पड़ता है और सेकेंड लॉ का भी यूज करना पड़ता है। फर्स्ट सेकेंड लॉ मिला करके यहां से निकल के आता है। चलो फर्स्ट लॉ यूज करते हैं। देखो फर्स्ट लॉ क्या बोलता है और सेकेंड लॉ क्या बोलता है। First law of thermodynamics, F L O T. F L O T क्या है? फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या बोलता है? फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स बोलता है बच्चों कि delta E is equal to Q plus W.
कोई दिक्कत? या DE बोल दो, DE is equal to Q plus W। D मतलब स्मॉल चेंज, डेल्टा एक जगह पर हमने D लिख दिया, ज्यादा अच्छा मैथमेटिकल टर्म है। तो D is equal to Q plus W। अच्छा देखो, Q के जगह पर तुम चाहो तो second law of thermodynamics use कर सकते हो। Second law of thermodynamics, slot, float and slot, याद रहेगा तुम्हें। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स मतलब, सॉरी, मतलब first law F L O T, and S L O T मतलब सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। ये क्या बोलता है? ये बोलता है डीएस, याद आ रहा है, DS is equal to D Q by T. ये फॉर्मूला याद आ रहा है तुम्हें, DS is equal to D Q by T. First law of thermodynamics ये बोलता है D is equal to Q plus W। Second law बोलता है DS is equal to D Q by T. चलो आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखोगे एक डीक्यू के में एक सफिक्स लगा होता है reversible, dQ reversible by T. लेकिन देखो जो सेल का रिएक्शन होता है ना, बैटरी का रिएक्शन, वो ऑटोमेटिकली रिवर्सिबल होता है। कैसे पता चला? तो जो भी बैटरी होते हैं, और खास करके हम लोग जिस बैटरी के बारे में पढ़ रहे हैं, उन बैटरी को तुम रिचार्ज कर सकते हो। रिचार्ज करने का मतलब क्या है? रिचार्ज करने का मतलब बैटरी के रिएक्शन को रिवर्स करना। बैटरी के रिएक्शन को रिवर्स कैसे करते हैं और कैसे बैटरी को रिचार्ज करते हैं, ये जानने के लिए आपको अगला क्लास अटेंड करना होगा। तो अगले क्लास में हम लोग बैटरी के रिचार्ज करने के बारे में बात करेंगे, और बैटरी को अगर रिचार्ज कर सकते हैं यानी कि बैटरी के रिएक्शन को रिवर्स कर सकते हैं। बैटरी अपना रिएक्शन कर रहा है, हमें एनर्जी देता है, हम उस रिएक्शन को उल्टा करके एनर्जी प्रोवाइड कर सकते हैं बैटरी को। ठीक है बच्चों, चलो इसके लिए लेकिन चर्चा होगी अगले क्लास में। आज हम लोग बात करने वाले हैं फर्स्ट लॉ और सेकेंड लॉ को यूज करके डेल्टा एस निकालना। तो यहां पर देखो डीक्यू के आगे रिवर्सिबल क्यों नहीं लगाया हमने, क्योंकि बैटरी का रिएक्शन हमेशा रिवर्सिबल ही होता है। तुम्हारे मन में क्वेश्चन आ सकता है कि कुछ बैटरी ऐसा होता है जो रिचार्जेबल नहीं होता है। बच्चों उस बैटरी का फंक्शन अलग होता है। हम लोग जो क्लास में इलेक्ट्रोकेमिकल सेल पढ़ रहे हैं ये रिचार्जेबल बैटरीज हैं सभी। ठीक है, जानने के लिए अगला क्लास अटेंड करो। आगे बढ़ते हैं, तो DS is equal to D Q by T, कोई दिक्कत? तो ये हो गया फर्स्ट लॉ और ये सेकेंड लॉ के अनुसार। अब देखो यहां पर क्या करते हैं, हम लिख देते हैं आगे कि DE is equal to Q, या तुम यहां ये भी बोल सकते हो D is equal to D Q plus D W, ज्यादा अच्छा इक्वेशन है। D is equal to D Q plus D W. A small amount of work done plus a small amount of heat exchange is equal to small amount of change in internal energy. तो डी क्यू यहां से आ गया T D S, D is equal to T D S minus, कोई दिक्कत, D is equal to D Q की जगह पर रख दिया T D S minus D W की जगह पर डी डब्ल्यू होता है, सॉरी माइनस नहीं ना, T D S plus D W होता है माइनस पी डी वी, याद आ रहा है, माइनस पी डी वी होता है D W small amount of work done, और इसको इंटीग्रेट करते थे तो यहां पर नेट डब्ल्यू निकल करके आता था, टोटल वर्क डन। कोई दिक्कत, इसको इंटीग्रेट करते समय हम लोग पी को अलग-अलग तरीके से रिप्लेस करते थे, कभी पी एक्सटर्नल लिख देते थे, कभी पी गैस लिख करके उसको अलग-अलग फॉर्म्स में कन्वर्ट करके इंटीग्रेट करते थे, लेकिन बेसिक इक्वेशन यही था, T D S is equal to T D S plus minus P D V. कोई दिक्कत? चलो आगे बढ़ते हैं। और ये तो हो गया तुम्हारा डी। अब देखो हमें डीई के जगह पर हम डेल्टा एच वाला टर्म लिख देते हैं। तुमने ये भी पढ़ा होगा H is equal to E plus P V, ये भी, ये तो हम ही पढ़ाए तुम लोगों को, H is equal to E plus P V. अब देखो इसको मान लो इक्वेशन 1, ठीक है, H is equal to E plus P V, तो यहां से तुम लिख सकते हो D H is equal to, D H is equal to D E plus, अच्छा पी वी है यहां पर, पी इंटू we, तो अगर पी इंटू we में दोनों वेरिएबल है, एक कांस्टेंट होता तो बात ही अलग हो जाता, लेकिन अगर दोनों वेरिएबल है तो लिखोगे P D V plus V D P. अगर मान लो पी कांस्टेंट होता तो सिर्फ लिख देते पी डी वी, अगर सिर्फ पी वेरिएबल होता we constant होता तो लिख देते वी डी पी। दोनों चेंज हो सकता है इसलिए हमने दोनों लिखा, कोई दिक्कत? तो यहां से डी एच आ गया। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, D H is equal to, कोई दिक्कत, डी ई, डी ई का फॉर्मूला लिखो बच्चों इधर से, डी ई का फॉर्मूला रख दो, 1 रख दो इधर, D is equal to T D S minus P D V, P D V, D की जगह पर रख दिए T D S minus P D V plus V D P, sorry plus, आगे क्या लिखोगे, प्लस तुम्हें लिखना है P D V plus V D P, P D V plus V D P. कोई दिक्कत? ये भी चलो सही, यहां से P D V, P D V cancel हो गया, प्लस माइनस है और ये प्लस है, तो D H is equal to T D S plus V D P. कोई दिक्कत? चलो अब आगे इसको हम एक और इक्वेशन तुम्हें पता होगा कि जी को बोल, इसको बोलते हैं इक्वेशन 2।
अब तुम्हें ये पता होगा G is equal to H minus T S, देखो इसको भी यूज कर चुके हैं पहले हम लोग थर्मोडायनेमिक्स में, कितने सारे इक्वेशन आ गए यार। लेकिन देखो फाइनल जब तुम्हें इक्वेशन बताएंगे, इतने सारे इक्वेशन का झोल है, सबको मिला जुला करके एक नया रेसिपी तैयार होगा और वो जो होगा बहुत ही स्वादिष्ट होगा, बहुत ही आसान कर देगा हमारे फर्दर कैलकुलेशंस को। G is equal to H minus T S, ये भी तुमने पढ़ा है, तो यहां से तुम बोल सकते हो D G is equal to D H minus, अब टी और एस अगर दोनों वेरिएबल है तो लिख सकते हो T D S minus S D T. कोई एक कांस्टेंट हो जाए तो बात ही अलग है। चलो अब क्या करोगे, डी एच के जगह पर ये पूरा क्वांटिटी रख दोगे। यहां से तुम्हारा डी एच क्या आ गया, D H is equal to D G, ये सब प्लस हो जाएगा ना, plus T D S plus S D T. अब इक्वेशन 2 के अंदर डी एच का वैल्यू रख दो, जैसे यहां पर हमने डी ई का वैल्यू इधर से रख दिया था, ठीक है। डी एच के जगह पर क्या रख दोगे तुम, डी, सॉरी यहां पर डी एच के जगह पर ये वाला वैल्यू रख दोगे इधर से। तो देखो डी एच क्या है, डी एच है T D S plus V D P, तो यहां से आ गया D H is equal to T D S plus V D P is equal to D G plus T D S plus S D T. चलो अब देखो, अब फिर कुछ कट गया, देखो T D S, T D S cut गया। टी डी एस समझते हो, टी डी एस कटने का मतलब, टी डी एस का मतलब होता है टैक्स डिडक्शन एट सोर्स। जब कोई व्यक्ति कुछ इनकम कमाता है ना, तो जहां से वो उसके इनकम का सोर्स है वहीं पर टैक्स कट जाता है, उसी को बोलते हैं टैक्स डिडक्शन एट सोर्स। तो यहां पर हमने टी डी एस काट दिया, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। यहां से तुम्हें मिल गया D G is equal to, चलो D G equal to V D P minus S D T. ये एक थर्मोडायनेमिक्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है बच्चों, और मुझे याद आ रहा है कि थर्मोडायनेमिक्स पढ़ाते समय मैंने ये रिलेशन प्रूफ किया था, इसको याद कर लोगे, बड़ा ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है। D G is equal to V D P minus S D T. चलो अगर मैंने थर्मोडायनेमिक्स में प्रूफ किया था या फिर नहीं भी किया था तो भी कोई बात नहीं, मैंने फाइनली यहां पर तुम्हें दोबारा से प्रूफ करके ये क्वेश्चन बताया है। D G is equal to V D P minus S D T. कोई परेशानी बच्चों? चलो आगे बढ़ते हैं।
चलो अब क्या करना है बच्चों, देखो अब यहां से during operation of cell, during cell operation, जब बैटरी एक काम कर रहा होता है, देखो घर में जो बैटरी काम कर रहा होता है ना, तो बैटरी के अंदर तुम ढक्कन खोलोगे तो अंदर कुछ लिक्विड वगैरह रहते हैं और एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर के जो कांटेक्ट में वो सब है। तो जो नेट प्रेशर होता है बैटरी के अंदर तुम चेक करोगे या बाहर, हर जगह नेट प्रेशर है वन एटीएम। बैटरी को तुम ढक्कन खोल भी दोगे ना तो ऐसा नहीं कि वहां से गैस रिलीज होता है। ढक्कन खोल दो, ढक्कन अगर तुमने खोल दिया बैटरी का मान लो कभी, तो अंदर का प्रेशर कितना हो गया वन एटीएम। फिर हम लोग क्या करते हैं, ढक्कन खोलने के बाद उसमें कुछ सर्विसिंग वगैरह करते हैं, तुम देखोगे घर में कभी तो जो सर्विसिंग करने वाले आते हैं बैटरी का, वो ढक्कन खोल के सर्विसिंग करते हैं और ढक्कन लगा देते हैं नॉर्मली। यानी कि बैटरी जो अंदर का प्रेशर है, जिस प्रेशर पे वो ऑपरेट कर रहा है, वो प्रेशर कांस्टेंट रहता है और वो है वन एटीएम। तो during cell operation P is equal to constant, pressure रहता है कांस्टेंट। तो देखो क्या हो गया, dP equal to zero. DP अगर जीरो हो गया तो हो गया dG is equal to minus S D T, यानी कि तुम बोल सकते हो entropy of cell is equal to dG by D T, minus लगाना पड़ेगा एक, minus dG by D T. ये हो गया तुम्हारा एंट्रोपी ऑफ सेल। कोई दिक्कत? चलो यहां पर अब एक थोड़ा सा तुम्हें बुक में जो फॉर्मूला दिखाई देगा, बुक में फॉर्मूला क्या दिखाई देगा, बुक में दिखाई देगा delta S is equal to minus D delta G by D T, यानी कि यहां पर एस के आगे एक डेल्टा लग गया, एक डेल्टा जी के आगे लग गया। देखो ये दोनों इक्वेशन एग्जैक्टली आइडेंटिकल ही हैं, देखने में बस अंतर लग रहा है। ये इक्वेशन तो समझ आ गया, ये बता सकते हो कि ये इक्वेशन क्या बता रहा है। ये इक्वेशन बता रहा है entropy of cell equal to dG by D T minus dG by D T. ये बोल रहा है delta S of cell is equal to D delta G by D T. तो ये तो समझ में आ रहा है कि भाई ये इंट्रोपी ऑफ सेल है, ये है चेंज इन इंट्रोपी। लेकिन डीजी और डी डेल्टा जी में क्या अंतर है, ये तुम्हें बस पता करना है। What is difference between dG and D delta G. चलो तो डीजी और डी डेल्टा जी के बारे में पता किया जाए बच्चों। ये हम ये इधर मिटा दें, चलो मिटा देते हैं। तो देखो बच्चों, डीजी और डी डेल्टा जी में अंतर क्या है, इसको तुम लोग अलग से लिख लोगे कहीं पर, ठीक है ना। अलग से लिखने का मतलब क्या है, अलग से लिख लोगे मतलब कि बेसिकली यहां से यहां तक तो तुमने लिख लिया, अब नोट से बाहर कहीं पर भी कॉर्नर वगैरह में तुम एक बार एक ब्रैकेट बना करके लिख सकते हो कि DG and D delta G में क्या अंतर है। कोई दिक्कत? चलो देखो, एक रिएक्शन तुम्हारे पास है, ए से बन रहा है बी, और ये रिएक्शन तुम 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर करा रहे हो, कोई दिक्कत? तो इस रिएक्शन का तुम बोलोगे, तुमसे कोई पूछेगा कि बताओ डेल्टा एच कितना है एट कांस्टेंट टेम्परेचर। टेम्परेचर तुमने कांस्टेंट रखा है, 100 डिग्री पर ये रिएक्शन करवाया है, और डेल्टा एच बोलोगे तो कोई बोलेगा कि H B minus H A, enthalpy of B minus enthalpy of A. कोई दिक्कत? चलो कोई बोलेगा कि इसी रिएक्शन का डेल्टा एच 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसी रिएक्शन का डेल्टा एच क्या होगा, तो फिर तुम वही बताओगे delta H is equal to H B minus H A. लेकिन ये दोनों डेल्टा एच अलग होगा, इसको डेल्टा एच बोल देते हैं, इसको बोलते हैं डेल्टा एच डैश। तो देखो ये जो डेल्टा एच है, ये वाला, ये डेल्टा एच जो है ये बस ये बता रहा है कि प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट। ये डेल्टा एच ये नहीं बता रहा है कि टेम्परेचर चेंज होने से इंथैल्पी कैसे चेंज होता है। ये वाला डेल्टा एच इस बात को नहीं बता रहा है। समझ गए बात को? यहां जो डेल्टा एच है सिर्फ ये बता रहा है final product minus initial reactant, product minus reactant, final minus initial delta H. लेकिन ये डेल्टा एच जो है वो टेम्परेचर के साथ और फर्दर कैसे चेंज करता है, यानी कि H B minus H A अगर तुम निकालोगे तो 100 डिग्री पर H B minus H A का वैल्यू अलग होगा, 200 डिग्री पर H B minus H A का वैल्यू अलग होगा। तो ये जो चेंज आया, डेल्टा एच भी चेंज हो गया टेम्परेचर चेंज होने से, तो ये जो फर्दर चेंज आया ये कहलाएगा D delta H. Delta H में कितना चेंज आता है विथ रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर। वैसे ही बच्चों अब जी के लिए बात कर लिया जाए एक बार, तो अगर कोई इस रिएक्शन का मिटा देने इसको देखो, पूछेगा कि इस रिएक्शन का जी बताओ, तो क्या करोगे? बताओगे delta G of reaction is equal to G of B, G यानी free energy minus G of A. ये है 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर। कोई बोल दिया ठीक है इसी रिएक्शन को 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर कराओ, तब कोई तुमसे पूछेगा उस टाइम का डेल्टा जी बताना, तो फिर बोलोगे ठीक है हन-, दो, 200 डिग्री पर जो बी का जी होगा और फिर जो ए का जी होगा यानी कि फ्री एनर्जी, उसको माइनस कर देंगे, यानी कि इसको डेल्टा जी डैश बोल दिया जाए, इसको डैश बोल देते हैं। कोई दिक्कत? 200 डिग्री पर जो ए का फ्री एनर्जी है वो, सॉरी 200 डिग्री पर जो बी का फ्री एनर्जी है वो जी बी डैश है, और 100 डिग्री पर जो बी का फ्री एनर्जी है वो जी बी है। 100 डिग्री पर ए का फ्री एनर्जी जी ए है और 200 पर ए का free energy delta sorry G A dash है। 100 डिग्री पर जी बी माइनस जी ए का वैल्यू डेल्टा जी है और 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर G B dash minus G A dash का वैल्यू डेल्टा जी डैश है। तो जब 100 से 200 डिग्री सेंटीग्रेड गए तो डेल्टा जी के अंदर कुछ चेंज आया, तो डेल्टा जी के अंदर जो चेंज आया उसी को बोलते हैं डी डेल्टा जी। समझ गए? तो टेम्परेचर के चेंज होने से जो डेल्टा जी में चेंज आता है that is D delta G. इसको नोट डाउन कर लो, एक ब्रैकेट में लिख लो, कहीं सर्कल बना करके। तो देखो टेम्परेचर जो चेंज हुआ है, टेम्परेचर चेंज होने के चलते डीटी, टेम्परेचर चेंज होने के चलते डेल्टा जी में जितना चेंज आया है, तो माइनस डी डेल्टा जी का चेंज बाय डीटी, ये रिएक्शन का एंट्रोपी चेंज कहलाता है। और अगर तुम डीजी बाय डीटी अगर निकाल दोगे, माइनस डीजी बाय डीटी, तो ये रिएक्शन का एंट्रोपी कहलाता है। कोई दिक्कत? तो ये जो है ये हमारे लिए सिग्निफिकेंट नहीं है, क्योंकि किसी भी सेल का एग्जैक्ट जी निकाल ही नहीं सकते, जी का एग्जैक्ट वैल्यू निकाला नहीं जा सकता है, सिर्फ हम लोग चेंज निकाल पाते हैं। तो ये रिएक्शन सिर्फ हमारे लिए, ये इक्वेशन सिर्फ हमारे लिए थियोरेटिकल है, ये प्रैक्टिकल इक्वेशन है, इसी को यूज करना है, ठीक है। ऑफ कोर्स यूज तो इस भी इक्वेशन का नहीं करेंगे, यूज तो एक नए इक्वेशन का इससे थोड़ा सा और डिराइव करके आगे और सिंप्लीफाइड वर्जन ले जाएँगे, उसको यूज करने वाले हैं हम लोग। जैसे देखो, चलो यहां पर देखो, अब देखो ये डेल्टा एस हो गया, change in entropy of the cell is equal to minus D delta G cell क्या होता है? अब यहां से देखो हम डेल्टा जी सेल इसको मिटा दे रहे हैं बच्चों ताकि तुम्हें कंफ्यूजन ना हो। चलो देखो delta G cell is equal to होता है minus N F E cell, कोई दिक्कत? तो यहां पर डी डेल्टा जी के जगह पे लिख देते हैं minus N F E cell, कोई दिक्कत? चलो आगे बढ़ते हैं। बाय D T. और यहाँ से तुम्हारा जो फाइनल इक्वेशन आ गया इसको यूज करने वाले हैं। क्या आ गया देखो, माइनस माइनस प्लस हो गया, एन तो कांस्टेंट है, एन एफ सॉरी बोलते हैं, एन फैक्टर, एक बार फिर से लिख दें एन फैक्टर इसको बोलते हैं, एन भी बुक वगैरह में लिखा रहता है, लेकिन हम लोग एन फैक्टर बोले तो हमेशा एन फैक्टर बोला जाए। तो एन फैक्टर कांस्टेंट है, एफ तो फेराडेज कांस्टेंट है nine six five double zero coulomb जिसका वैल्यू होता है, तो ये दोनों बाहर आ जाएगा डिफरेंशियल साइन के, तो यहाँ से तुम्हें क्या बचेगा, N F N factor into F, N factor into F D E cell, D E cell by D T. ये तुम्हारा फाइनल इक्वेशन हो गया बच्चों। कोई दिक्कत? यही इक्वेशन हमें यूज करना है, इसको मिटा दे रहे हैं, ठीक है। इस इक्वेशन को दोबारा हम यहां से लिख देते हैं, delta S is equal to minus, sorry minus नहीं, delta S is equal to N F into F D E cell by D T. और ये जो क्वांटिटी है D E cell by D T, इसको बोलते हैं temperature, temperature coefficient of cell, temperature coefficient of cell. कोई दिक्कत बच्चों? चलो एक क्वेश्चन इस पर बेस्ड कर लिया जाए और फिर हम लोग आगे की क्लास में इसके आगे की कहानी देखेंगे। इसको लिख लियो तुम लोग, ये वाला पार्ट जो है इसको अगर लिख लियो तो इसको हम मिटा दे रहे हैं। चलो देखो इतना मेहनत हम लोग तो किए हैं ड्राइव करने में, लेकिन फायदा कितना अच्छा है। देखो हम लोग सेल का डेल्टा जी निकालने जानते हैं, minus N F E cell. Delta S कितना आसान है निकालना, अगर ये निकाल लिए तो बड़ा आसान हो जाएगा हमारे लिए। डेल्टा एच भी निकाल सकते हैं हम लोग। तो सभी थर्मोडायनेमिक्स पैरामीटर कैलकुलेट करना हमारे लिए बड़ा ही आसान हो जाएगा। क्वेश्चन लिखोगे, calculate, calculate entropy change, entropy change during, during cell operation, cell operation, cell work कर रहा है उसके दौरान जो एंट्रोपी का चेंज है वो तुम्हें कैलकुलेट करना है। Change during cell operation of a Daniell cell, Daniell cell, Daniell cell याद आ रहा है तुम्हें, जिसमें जिंक का एनोड लेते थे और कॉपर इलेक्ट्रोड वाला कैथोड लेते थे। Of a Daniell cell, if, if potential, potential of cell at 20 degree centigrade is x1 and 30 degree centigrade is x2. 20 degree centigrade पर सेल का पोटेंशियल x1 है और 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर सेल का पोटेंशियल x2 है। तो तुम्हें क्या कैलकुलेट करना है बच्चों? तुम्हें कैलकुलेट करना है डेल्टा एस। चलो हम लोग कैलकुलेट करते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है बच्चों, बहुत ही आसान, जितना तुम सोच नहीं सकते उससे भी ज्यादा आसान है, इसलिए तुम सोच ही नहीं पाओगे कभी। चलो देखो क्या है, क्या निकालना है, डेल्टा एस निकालना है। फॉर्मूला लिख लो, इतना मेहनत से क्यों डिराइव किया फॉर्मूला हम लोग। N F into F D E cell by D T. अब देखो डी टी मतलब चेंज इन टेम्परेचर, टेम्परेचर का जो चेंज दिया हुआ है वो 20 से 30 डिग्री है, कोई दिक्कत? और पोटेंशियल का भी चेंज दिया हुआ है एक्स वन से एक्स टू, दैट्स ऑल। चलो एन फैक्टर बस देखो, डैनियल सेल का एन फैक्टर क्या होता है। अब हम एन फैक्टर तुम्हें बता नहीं रहे कैसे निकालेंगे, बस हम तुम्हें रिएक्शन बता रहे हैं। डैनियल सेल का ये रिएक्शन होता है, Z N solid plus C U plus two aqueous से बन गया Z N plus two aqueous plus C you solid, और इसका, इस सेल का एन फैक्टर, एन फैक्टर होता है 2। कैसे तुम लोग खुद प्रूफ करोगे, ठीक है। डैनियल सेल ये है, एन फैक्टर 2 होता है, तो ये हो गया 2 इंटू एफ कितना है, एफ है nine six five double zero coulomb, कोई दिक्कत है? Approximately D E cell by D T, temperature का चेंज कितना है, देखो टेम्परेचर का चेंज जो डिग्री सेंटीग्रेड में होता है वही केल्विन में होता है, चेंज इन टेम्परेचर। तुम चाहो तो 30 डिग्री को केल्विन में कन्वर्ट कर लो और 20 डिग्री को केल्विन में कन्वर्ट करके चेंज निकाल लो, देखना उतना ही चेंज आएगा। तो कितने का चेंज है बताओ, 30 माइनस 20। देखो टेम्परेचर का चेंज निकाल लिया तो सेंटीग्रेड में, लेकिन लिखना केल्विन में है, क्योंकि केल्विन में भी इतना ही आएगा, इसलिए हमें लिखना केल्विन में होता है फॉर्मूला में वैल्यूज। हालाँकि डिग्री सेंटीग्रेड में भी लिख दोगे तो गलत तो नहीं है, लेकिन हमेशा केल्विन में लिखने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि इस चैप्टर में तुम देखोगे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में हम लोग हमेशा एसआई यूनिट यूज करने की कोशिश करते हैं।
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर क्या लिखना है, डी ई सेल, सेल का पोटेंशियल कहाँ से कहाँ तक गया है, X two minus X one volt. आ गया आंसर, बस इसको सॉल्व कर लो, इस दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, टेन से डिवाइड कर दो, एक्स टू एक्स वन तुम्हें जो भी वैल्यू दिया रहेगा, दस वोल्ट पाँच वोल्ट जो भी दिया रहेगा, उसके अनुसार से यहाँ पर वैल्यू तुम पुट कर दोगे बच्चों। ठीक है, तो चलो आज हम लोग डेल्टा एस कैलकुलेट करना सीख गए हैं। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। इसके आगे की कहानी अगले क्लास में देखेंगे हम लोग।